Hello friends, welcome to my YouTube channel SPMATH CLASSES में। तो व्यूअर्स, हम बात करने वाले हैं डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या से लेकर के जो है कि B A B S C B com M A M S C M com के छात्रों का रिजल्ट्स जो है कि जारी कर दिया गया है। हम लोग देखेंगे किन छात्रों का रिजल्ट जारी कर दिया गया है और आप अपना रिजल्ट किस प्रकार से जो है कि चेक कर सकते हैं। तो यहाँ से आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद जो है आप यहाँ नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद आप स्टूडेंट कॉर्नर में आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे आप ऊपर आ चुके ज़्यादा, यहाँ पे आप आएंगे, यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा कि यूनिवर्सिटी कॉर्नर। इसके नीचे आएंगे आप, इसके नीचे आएंगे, इसके नीचे यहाँ पे आपको मिलेगा जो है स्टूडेंट कॉर्नर। स्टूडेंट कॉर्नर वाले ऑप्शन से आप नीचे आएंगे। यहाँ पे नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा जो है कि रिजल्ट्स एंड मार्कशीट वाला ऑप्शन। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने मुख्य वेबसाइट कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। थोड़ा जो है कि काफ़ी ज़्यादा संख्या में छात्र जो है कि रिजल्ट चेक कर रहे हैं, इसलिए जो है कि वेबसाइट थोड़ा स्लो चल रही है, तो आप लोग वेट करिए। तो यहाँ पे जो है कि इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, व्यू रिजल्ट यहाँ पे आ जाएगा। इसके नीचे आएंगे व्यू रिजल्ट 2021, व्यू रिजल्ट 2022, व्यू रिजल्ट 2022 वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद इस प्रकार से आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो छात्र थे फर्स्ट सेमेस्टर में, अर्थात B A B S C B com first semester के, उनका रिजल्ट तो यहाँ जारी कर दिया गया है। और सभी छात्रों का जो रिजल्ट किया जाए और आप नीचे चले आएंगे, एकदम नीचे जो है कि यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी जो है कि फ़िलहाल आज की डेट में जो है कि यहाँ पे एम ए फर्स्ट स्टेटमेंट का जारी किया गया, M A first semester annual constitution education का यहाँ पे, और जो है कि M A first semester English का रिजल्ट जो है कि अभी जारी किया गया है। तो हम आशा करते हैं आप सभी छात्र जो है कि चेक कर लेंगे रिजल्ट। अगर यहीं पे हम बात करें कि B A B S C B com second year और जो छात्र M A M S C M com first year में है और फाइनल ईयर में, उन सभी छात्रों का रिजल्ट कब तक जारी हो जाएगा। अगर यहाँ पे हम लोग बात करें जो है कि B A B S C B com का, बी ए बी एस सी और बी कॉम का जो छात्र हैं सेकेंड ईयर में, इन छात्रों का रिजल्ट में देरी क्यों हो रहा है और इनका रिजल्ट कब तक जारी कर दिया जा सकता है। तो यहाँ पे आप सभी छात्र जान सकते हैं कि आप लोगों का फर्स्ट ईयर में जो है कि एग्ज़ाम नहीं हुआ था, आप लोग प्रमोट कर दिए गए थे। तो फर्स्ट ईयर में प्रमोट होने के कारण जो है कि जो आपकी सेकेंड ईयर के कॉपी का मूल्यांकन आपके पूरा हो चुका है, कापियों का मूल्यांकन का कार्य पूरा हो चुका है, लेकिन रिजल्ट्स जो है कि तैयार करने में काफ़ी समय लग रहा है, क्योंकि जो फर्स्ट ईयर का रिजल्ट है उसी जो सेकेंड ईयर का आपका रिजल्ट है, जो सेकेंड ईयर में आपका रिजल्ट आया है उसी के बेस पे आपके फर्स्ट ईयर का भी रिजल्ट तैयार किया जा रहा है।
क्योंकि यूनिवर्सिटी को एक रिजल्ट बनाने के साथ साथ में दो रिजल्ट बनाने का कार्य करना पड़ रहा है, अर्थात आपके फर्स्ट फर्स्ट ईयर का और सेकेंड ईयर का दोनों वर्षों का काम करना पड़ रहा है, इसलिए जो है कि आपके रिजल्ट्स में देरी लग रही है। तो आप सभी छात्र मान के चलिए कि आप लोगों का रिजल्ट जल्दी जारी किया जाएगा। अगर एक संभावित तिथि की हम लोग बात करें तो 25 अगस्त से लेकर के 30 अगस्त के बीच में जो है कि आप लोगों का रिजल्ट जो B A B S C B com और M A M S C M com second year के छात्र हैं, इनका जारी हो जाएगा। यहीं पे अगर हम लोग बात करें M A M S C और एम कॉम के जो छात्र हैं फर्स्ट ईयर के, उनका कब तक हो जाएगा और फाइनल ईयर का M A M S C M com के जो छात्र हैं इनका रिजल्ट कब तक जारी हो जाएगा। तो इन सभी छात्रों का रिजल्ट भी जो है कि जल्दी जारी किया जाएगा, क्योंकि इनके भी कापियों का कार्य का मूल्यांकन खत्म हो चुका है और इनका जो है कि जो इनका है इनका जो है कि कापियों का मूल्यांकन कार्य पूरा कर दिया गया है और अपलोडिंग का कार्य यूनिवर्सिटी में चल रहा है। तो जैसे ही अपलोडिंग का कार्य पूर्ण हो जाएगा, M A M S C M com के छात्र जो हैं इनका फर्स्ट ईयर का रिजल्ट जल्द ही अपलोड कर दिया जाएगा, क्योंकि इनका केवल एक ही वर्ष का रिजल्ट तैयार करना यूनिवर्सिटी को, तो इनका कार्य जो है कि जल्दी किया जाएगा। इन अगर छात्रों की हम बात किया जाए कि संभावित तिथि क्या है, तो इन सभी छात्रों की जो संभावित तिथि है, आप मान के चलिए कि 25 अगस्त से लेकर के 30 अगस्त के बीच में इनका भी रिजल्ट जारी होने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं, क्योंकि इसमें एक ही वर्ष का रिजल्ट तैयार करना। यहीं पे अगर हम लोग बात करें जो है कि सेकेंड ईयर के जो छात्र हैं M A M S C M com final year, अर्थात second year M A M S C M com के जो छात्र हैं, फाइनल ईयर के छात्र अर्थात सेकेंड ईयर के जो छात्र हैं, तो इन छात्रों का रिजल्ट कब तक जारी हो जाएगा। इन छात्रों का क्या हुआ था कि फर्स्ट ईयर में एग्जाम ना होने के कारण इनको प्रमोट कर दिया गया था। फर्स्ट ईयर में रिजल्ट से इनका कोविड के कारण जो है कि प्रमोट कर दिए गए थे, इसलिए जो है कि इनका फर्स्ट ईयर का भी रिजल्ट यूनिवर्सिटी को तैयार करना और सेकेंड ईयर का भी रिजल्ट इनका तैयार करना है। दोनों रिजल्ट तैयार करने में काफ़ी ज़्यादा यूनिवर्सिटी को समय लग रहा है। और कापियों के मूल्यांकन की अगर हम लोग बात करें तो पीजी के कापियों का मूल्यांकन लगभग जो है कि जुलाई के लास्ट वीक में जो है कि खत्म हो चुका था। अब कापियों का मूल्यांकन कार्य समाप्त हो चुका है। अब जो है कि इनका अंक फीडिंग का कार्य चल रहा है और यूनिवर्सिटी में सेमेस्टर एग्जाम भी चल रहा है। आप लोगों को पता है कि नई शिक्षा नीति के तहत B A B S C B com के सेकेंड सेमेस्टर का जो है कि एग्जाम चल रहा है। कुछ अधिकारी इस तरफ व्यस्त हैं, जो परीक्षा समिति थी उस इस तरफ व्यस्त होने के कारण जो है कि वहाँ पे देरी हो रहा है। इसलिए सबसे बड़ा कारण यही है कि B A B S C B com के सेमेस्टर एग्जाम होने के कारण, क्योंकि जो कैंडिडेट जो अधिकारी थे वहाँ पे काम करे तो वो अधिकारियों को इस तरफ काम करना पड़ रहा है, इसलिए जो है कि इनको देरी हो रहा है रिजल्ट में। अगर हम लोग बात करें इनका रिजल्ट कब तक जारी हो जाएगा, इनका फर्स्ट ईयर का और सेकेंड ईयर का, जो इनका सेकेंड ईयर का अंक है आएगा उसी के बेस पे इनका फर्स्ट ईयर का भी अंक तैयार कर दिया जाएगा। उसके बाद ही इनका जो है कि रिजल्ट जारी होगा। तो आप लोग मान के चलिए कि पाँच सितंबर के पहले पहले जो है सभी छात्रों का रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है।
जो भी छात्र बचे हुए हैं जिनका रिजल्ट नहीं जारी किया गया है। और BSc, BA, BSc, BCom जो छात्र एजी के हैं उन छात्रों में थोड़ा कम संख्या में होते हैं, उनका जो है कि आप मान के चलिए पच्चीस अगस्त तक हो सकता है रिजल्ट उनका घोषित कर दिया जाए। तो हम आशा करते हैं आप सभी छात्रों को हमारी दी गई जानकारी समझ में आई होगी। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और अपने मित्रों के पास शेयर कर देना, जिससे कि ढेर सारे छात्र जो है कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी से इस चैनल के माध्यम से जुड़ सकें, जैसे किसी भी इंफॉर्मेशन को हम आप सभी तक छात्रों तक पहुंचा सकें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।